एक गाय की मौत के बाद गैंक्स ओफ पंजाब उभर कर सामने आ गया है बात सिद्धू मूसेवाला की करेंगे आप जानते ही हैं कि जिस तेजी के साथ कश्मीर में टागेट किलिंग हो रही है वो तस्वीरे भी हमने आपको दिखाएं लेकिन आप बात करनी जरूरी हो जाती है सिद्धू मूसेवाला की सिद्धू मूसेवाला की पोस्मॉटम रिपोर्ट आ गई है रिपोर्ट के मुताबिक सिद्धू मूसेवाला की शरीर पर 19 बुलिट इंजरी मिली है जबकि कुल 23 जक्म मूसेवाला के शरीर पर थे गोली लगने के 15 मिनिट के अंदर ही मूसेव मूसे वाला की मौत हो गई 14-15 गोलिया शरीर के अगले हिस्ते पर लगी थी शरीर पर 3-5 सेंटी मीटर तक के घाओं के निशान थे यह हम आपको बता रहे हैं जो पोस्मॉटम रिपोर्ट में निकल कर सामने आया है एक तरफ मूसे वाला की मुर्डर मिस्ट्री सुलज नहीं रही है वहीं दूसरी तरफ इस मुर्डर को लेकर गैंगवार की आशंका से पारा गर्म होता जा रहा है मूसे वाला मुर्डर केस से कैसे बट गया पंजाब का माफिया हमारी एक्स्क्लोसिव रिपोर्ट भारत की बात में देखिए पहली तस्वीर शाम 5 बजकर 12 मिनट दूसरी तस्वीर शाम 5 बजकर 21 मिनट और तीसरी तस्वीर शाम 5 बजकर 31 मिनट और इसके पाँच मिनट बाद ही सिद्धू मोसेवाला की गोली मारकर हत्या कर दी गए सिद्धू मोसेवाला पर 30 से ज़्यादा गोलिया चली थी जिसमें कहा जा रहा है कि 24 गोलियों के निशान सिद्धू मोसेवाला के शरीर में लगे थे अब आखरी 24 मिनट का वीडियो भी मुझूद है पहला वीडियो शाम 5 बज़ कर 12 मिनट का है 41 सेकिंड के इस वीडियो में सिद्धू मोसेवाला की गाड़ी मानसा सिर्सा रोड पर राम दिता चौक से मुरती है और ठीक कुछ सेकिंड बाद वो कोरोला और बोलेरो भी पीछा करती हुई दिखाई दे रही है अब ये दूसरा वीडियो देखिए जो पहले ही सामने आया था इसमें भी सिद्धू मोसेवाला की थार गाड़ी के पीछे कोरोला और बोलेरो है और जो तीसरा वीडियो है वो हत्या से ठीक 5 मिनट पहले का है यानि 5 बज़ कर 31 मिनट पर आगे आगे थार गाड़ी जाती दिख रही है उसके पीछे इस बार बोलेरो है और कोरोला करीब 30 सेकिंड बाद रोड से गुजर रही है इस वीडियो के करीब 5 मिनट बाद ही सिद्धू मोसेवाला की हत्या हो गई बताया जा रहा है कि पहले अपरादियों ने सिद्धू मोसेवाला की गाड़ी के टायर में गोली मारी फिर घेर कर 30 से ज़ादा गोली अदा गी सिद्धू मोसेवाला ने बचने की कोशिश की लेकन घेर कर किये गए हमले में वो मारे गए रविवार की शाम को हत्या होई और अब धुरुवार का दिन भीत चुका है लेकिन पंजाब के पुलिस अभी भी नतीजे पर नहीं पहुच पाई आप पुलिस ने हत्या में इस्तिमाल कॉरोला कार की कुंडली जरूर निकाली पुलिस का दावा है कि कॉरोला कार गैंग्स्टर मनप्रीत मनना की है जो कि फ्रोजबुर की जेल में बन था मनप्रीत मनना से पंजाब पुलिस शूटरों के बारे में जानकारी ने रही है मोत का बदला लेने के लिए विक्की गोंडर बंबीहा गैंग और नीरज बवाना गैंग खुल कर सामने आ चुके हैं बंबीहा गैंग से जुड़े भूपी राना ने आज फेस्बुक कोस्ट पर बदला लेने की बात लिखी भूपी राणा ने हत्यारों के बारे में बताने वालों को पांच लाकाई नाम देने की घोशना की है यहाँ गौर करने वाली बात यह है कि हत्या के कुछ देर बाद ही कनाडा में बैठे गोल्डी बरा ने अपना और लॉरेंस बिशनोई का नाम लिखकर हत्या की जिम्मेदारी लिदी लेकिन पुली सूत्रों के मताबिक पूश्ताच में लॉरेंस बिशनोई ने मुसेवाला की हत्या में शामिल होने से इंकार किया है और हम आपको बता दें कि जो आशंका है उसके मताबिक सिद्दू मुसेवाला की हत्या की साजश में कौन कौन शामिल हो सकता है उसके बारे में अब मैं आपको जानकारी देने जा रही हूँ हमने खास तोर पर ग्राफिक्स तैयार किये हैं हत्या की साज़िश कैनेडा में रहने वाले गोल्डी बराड ने रची गोल्डी बराड तस्वीर भी आप देख सकते हैं तेहार जेल से लौरेंस बिश्णोई ने इस पूरे हत्याकान को अंजाम दिलवाया शाहरुक नाम के अपरादी से रेकी करवाई गई मंडोली जेल में बंद काला जठेडी और काला राणा ने लौरेंस बिश्णोई की मदद की इस पूरे हत्याकान को अंजाम देने में पंजाब की फिरोजपूर जेल में बंद मन प्रीत मन्नू का नाम भी साजिश में आया है शक है कि भटिंडा जेल में बंद शरत भी इस हत्याकांड में शामिल है हम आपको बता दें कि असल में गोल्डी बराड लॉरेंस बिश्णोई और एक तीसरा शक्स विक्की मिडुखेडा बच्पन के दोस्त थे पिछले साल विक जूटी हुई है पापाप पोरिया से शीटी जानी ना कोडिया सटी कोडिया सटी काप है सहर अंगरे देला कियें कोडिया सटी कोडिया सटी वो बहुत दूर है कोडिया वो अंगर्ण कुरिया सिटी कुरिया सिटी का है प्रोफेसिल साब को पता होगा वह यह चोटा वाला ग्लोब लगता है और पता नहीं आपनी, देरी बेटी से जा के मिल लो, शायद उसे मालो. हाई, बाबा ने भीच आये, come here. कुरियसिटी कुरियसिटी नहीं, कुरियॉसिटी वो के? वो के? ए, अ, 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 बाब ब्रॉट यू क्यो? जो तुम्हे यहां थकले आया? कुरियॉसिटी ABP News आपको रखे आगे